हेलो फ्रेंड, देखिए आज हम bel ka sharbat आप लोग के साथ शेयर करेंगे। देखिए bel एकदम पका हुआ लेकर आए हैं हम, एकदम पीला हो गया हुआ है। देखिए एक पका हुआ है, सो एकदम पीला पीला लग रहा है। bel हर आदमी नहीं पहचान पाता है कि पका हुआ है कच्चा, हरा भी रहता है तो पका हुआ रहता है। तो इसका सबसे बड़ी चीज़ है कि इसको पहचानने के लिए इसको हाथ में रखिए तो हल्का लगेगा एकदम, तो समझिए कि bel पका हुआ है। उसके बाद नहीं तो इसके डंटी जो होता है ऊपर में, ये डंटी को, तो ये डंटी को आप इस तरह से इसे हाथ से मारिएगा, डंटी जो लगा हुआ रहता है तो वो सब तुरंत निकल जाएगा। तो समझिए कि ये bel पूरा पका हुआ है। और देखिए bel एकदम पक्का तैयार हुआ है। आज इसका हम शरबत आप लोग के साथ शेयर करेंगे। अब हम इसको एकदम बजर चीज़ पर, देखिए इसका छिलका एकदम बजर होता है, इसलिए इसको किसी बजर चीज़ पर धरकर फोड़ेंगे इसको हम। तो या आप सिलौट पर फोड़िए या सीढ़ी के नीचे वाला खंदा है उस पर धर के इसको फोड़िएगा। और इतना ध्यान दीजिएगा इसको फोड़ते समय कि ये एक बार में ही फूट जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है, नहीं तो कुछ एक तीता हो जाता है। तो चलिए हम फोड़ते हैं इसको। देखिए एक बार में ये फूट गया है और देखिए एकदम पककर तैयार हो गया हुआ है। एक बार में फूटने से होता है कि से इसमें मीठापन रहता है, और दो तीन बार करने से, फोड़ देने से होता है ना कि थोड़ा तीता हो जाता है। जी, तो इसके लिए हम लेंगे एक बड़ा सा बर्तन और एक चम्मच के सहारे हम इसको अंदर से पूरा निकालेंगे। तो देखिए एक चम्मच लेंगे और चम्मच से इसको हम इस तरह से करके पूरा निकालेंगे। बहुत आसानी से निकल जाता है, एकदम पका हुआ bel है, इसको निकालने में कोई दिक्कत नहीं होता है। और इस bel को आप चाहे तो इस तरह भी खाइएगा, इस तरह से चम्मच से निकाल के भी खाइएगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसको किसी भी तरह खाइए तो गर्मी में बहुत फ़ायदा करता है। ये एकदम रामबाण है ये पेट के लिए। तो इसको इस तरह से निकालिए। और इसका जो ये है, ये ऊपर वाला हम लोग बच्चा में बहुत खाते थे इस तरह से, हम लोग शरबत बनाकर उतना नहीं पीते थे और इसी तरह निकाल कर दांत से अपने से खाते थे इसको। बहुत अच्छा लगता है खाने में। देखिए कितना आराम से ये निकल रहा है। तो इसको बीच वाला जो है ना पूरा एक मरते निकाल के उसको रख लिया जाता है और इसको थोड़ा थोड़ा निकाल के भी इसको फेंकिएगा नहीं, आप खा लीजिएगा इस तरह से निकाल के थोड़ा थोड़ा।
देखिए निकालने में थोड़ा थोड़ा निकल रहा है। अब इसका बीच वाला निकालते हैं हम। तो देखिए इसका बीच वाला ये पूरा निकल गया हुआ है, एकदम गोल है और इसको, इसमें बीज बहुत होता है। तो आप इतना ध्यान दीजिएगा कि बीज नहीं रहना चाहिए और एक दो बीज रह भी जाए तो कोई हानि नहीं करता है, बहुत फ़ायदा करता है। तो इसका बीज भी खाने से आँख जो लाल होता है वो लाल नहीं होता है, ये हम आजमा कर देखे हुए हैं। तो बचपन में मेरी माँ ये लोग कहती थी कि खाओ, इसका बीज खाने से आँख लाल नहीं होगा, तो हम लोग खा जाते थे। मेरा आँख लाल अभी तक नहीं हुआ है कभी। तो देखिए इसको हाथ से ही, इसको चम्मच से कीजिएगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा, इसको हाथ से इस तरह से निकालिएगा, देखिए ये पूरा निकल जाएगा। देखिए इस तरह से। और इसको देखिए बीज जो है एकदम गोंद की तरह इसका बीज होता है। इसको किसी चीज़ में चिपका दीजिएगा तो एकदम चिपक जाएगा ये। तो इसको इस तरह से थोड़ा देर छोड़ देते हैं हम, ठीक है। देखिए थोड़ा देर छोड़े हैं, उसके बाद ये एकदम घुल गया हुआ है, देखिए एकदम मिल गया है। अब इसको हाथ से इस तरह से करेंगे ना, मैसेंगे तो ये पूरा निकल जाएगा। देखिए इसको मैस देंगे, इसमें जितना भी रेशा जैसा रहता है और बीज रहता है वो एक इस तरह से गाड़ देंगे हाथ से तो निकल जाएगा। इसको मिक्सी में पीसने का कोई ज़रूरत नहीं है, ये मिक्सी में नहीं पिसाता है। मिक्सी में पीसने से इसका बीज पिसा जाएगा तो वह एकदम बीज इसका थोड़ा कड़वा होता है, वो शरबत पीने में अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरह से करके आप पूरा बीज निकाल लीजिएगा। देखिए ये बीज का जो रीढ़ होता है ना उसका वो है। इसको हाथ से इस तरह से दबाइएगा, ये खुद निकल जाएगा। ये जो हम बना के इस तरह से छान के रख रहे हैं प्लेट में, तो इसको भी फेंकिएगा नहीं, इसको पानी में डाल लीजिएगा तो एक गिलास उसमें से और शरबत निकल जाएगा। देखिए एकदम गाड़ दिए हाथ से, ये पूरा निकल जा रहा है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालेंगे, थोड़ा पतला होगा तो जो भी इसमें होगा और रेशा जैसा तो वो भी निकल जाएगा पूरा। देखिए पतला हो गया तो जो भी थोड़ा बहुत है वो भी निकल जाएगा। ये मोटा में थोड़ा कम निकला था, निकला था लेकिन थोड़ा सा बच गया था, वो भी ये पतला हुआ है, अब ये भी निकल जाएगा। देखिए अब हम इसका शरबत तैयार करेंगे। तो इसके लिए अब ग्लास लीजिए और जिसमें बनाना है, जिसमें पीना है, उसको ग्लास में रखिए। ग्लास लीजिए या कोई बर्तन रखिए या आइसक्रीम जमाना है तो आइसक्रीम के बर्तन में रखिए। तो हम ये शरबत बनाकर पी रहे हैं। तो देखिए इसमें रख, रखेंगे थोड़ा सा बर्फ़, क्योंकि ये गर्म है, पीने में अच्छा लगेगा नहीं। और बर्फ़ डाल देने से थोड़ा ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है पीने में। तो बर्फ़ नीचे डाल दिए हैं, उसमें हम डालेंगे इसको bel ka sharbat. तो देखिए जितना पतला बनना चाहिए उतना हम इसको तैयार किए हुए, इसमें पानी डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसमें थोड़ा सा हल्का सा डालेंगे काला नमक। एक काला नमक डालने से बहुत अच्छा इसका टेस्ट बनकर तैयार होता है। एक काला नमक है तो इसमें इतना नहीं देंगे, इसमें थोड़ा कम देंगे। ये काला नमक थोड़ा देखिए इसमें अभी है, पूरा नहीं पड़ा है। ये चम्मच मेरा भींगा था ना, इसलिए उसमें सटा हुआ था, इसलिए हमको ज़्यादा उठाना पड़ा है। अब इसमें थोड़ा सा ये मिश्री का पाउडर डाल रहे हैं। ये भी बहुत ठंडा होता है और bel भी ठंडा होता है। ये पेट के लिए एकदम रामबाण बन गया है। ये आपने भी पीजिए और बच्चों को भी पिलाइए, ये बहुत टेस्टी होता है। बच्चों भी ऐसे बनाइएगा तो पिएंगे बहुत अच्छे से। अब जीरा पाउडर डाल रहे हैं इसमें। ये जीरा पाउडर भुना हुआ है। जीरा पाउडर डालने से टेस्ट और भी बढ़िया होता है, जीरा भी ठंडा होता है। देखिए बनकर तैयार हो गया हुआ है। अब इसमें थोड़ा सा टेस्ट के लिए इसमें नींबू डालेंगे। नींबू डालने से टेस्ट इसका और बढ़ जाता है, खूब खट्टा मीठा लगता है खाने में। तो इसको डेकोरेशन के लिए इसी में डाल रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा पुदीना पत्ता। और बच्चों के लिए देखिए इसमें पाइप लगा दीजिएगा, बच्चों भी एकदम आराम से पिएगा बच्चा लोग। इस तरह से पाइप लगाइएगा तो बच्चों भी आराम से पिएंगे। तो फ्रेंड ये recipe आपको अच्छा लगेगा और मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये हम पहली बार बना रहे हैं ये सब, तो इसमें थोड़ा गलती भी होगा तो उसमें ध्यान नहीं दीजिएगा और सही से हम बोल भी नहीं पा रहे हैं। और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा प्लीज़। आप लोग सपोर्ट, आप लोग की सपोर्ट हमको बहुत ज़रूरी है। आप लोग सपोर्ट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।